Hello everyone, welcome to Trending Economics. तो इस स्मॉल वीडियो में एक छोटा सा टॉपिक देखते हैं, राष्ट्रीय बाजार क्या होता है। इसे इंग्लिश में National Market कहते हैं। नेशनल आप समझ लीजिए एक राष्ट्र एक देश से है, उसकी सीमा से है। अब समझिए, राष्ट्रीय बाजार का क्षेत्र काफ़ी व्यापक होता है, तो बहुत बड़ा होता है। इसका क्षेत्र प्रादेशिक बाजार की तुलना में बहुत व्यापक होता है, बहुत बड़ा होता है। जब किसी वस्तु की मांग पूरे देश में या किसी देश की सीमा तक की जाती है, तब उस वस्तु का बाजार राष्ट्रीय बाजार या National Market होता है। जैसे कि भारत देश की सीमा कहाँ तक है आप देखिए, इस पूरे देश में जब किसी भी वस्तु की मांग की जाएगी तो इसको राष्ट्रीय बाजार कहेंगे, National Market कहेंगे। उदाहरण के लिए भारत में साड़ियों, कांच की चूड़ियों तथा धोतियों की मांग अत्यधिक मात्रा में पूरे देश भर में की जाती है। तो इसी को हम क्या बोलेंगे, ये राष्ट्रीय बाजार है, ये National Market है।